देवी मा के जो भक्त अश्टमी को कन्यापूजण करते हैं। दोपहर से होती है और वह हैं अंग्रेजी कलेंडर के अगले दिन तक उसका समय होता है तो उदिया तिती में ही उसको मनाने से सर्वस्रेश वलप्राद्थ होता है आल दोजार चोबिस में नवरात्रों की सुरवात तीन अक्टूबर से होगी इस बार नवमी युक्त दस्मी का संयोग आ रहा है इसको लेकर क्या कहते हैं हरिद्वार के जोतिसी सुनिये सर्व मंगल मांगले सीवे सर्वार साजिगे सरने त्रिम्ब के गोरी नाराइनी अमोस्तुपे अब गी बार इन अक्टूबर गुरुवार एवं हस्त नक्सत्त को परतिवदा से नवरात्र प्राणब हो रहे हैं अब विशेज बात जो बताने की है जब नवरात्रे जो पूरुन होंगे दस्तमी तक का समय के तक अब इसमें अश्टमी नौमी की बात को लेकर के हम कुछ बताना चाहते हैं अश्टमी तिथी 11 दारिक को उद्या तिथी के लुप में है और उस दिन अश्टमी तिथी लगवग 11 वजे तक होगी इस समय में अश्टमी तिथी में जो कन्या पोजन एवं वरत उत्पास को भी कर रहे हैं उसमें कन्याओं को कापोजन करें और अपने अश्टमी तिथी के कारिये को स्रदा वक्ति से संपन्द करें तत्पस्चार उसके बाद नौमी तिथी प्राग्म हो रही है और यह अश्टमी विद्धा नौमी भी है और अगले दिन दस बज़ कर 57 मिनट तक नौमी तिथी रहेगी और नौमी तिथी के दिन प्राग्म होगी और इसका समय तक नौमी की पुजा करने वाले और कन्याओं पूजन करते हैं और द तक सभी परिवार वाले वरत भी रहते हैं तो उस समय तक कन्याओं का पूजन करें उनको जो भोड़निक जाली उनका चरण दोने हैं सब एक कारिये बड़े विदिविधान से करें और दस अवन तक का समय से आगे इसमें समें कारिये को पूर्ण कर लेना है इसमें ही पूर्णिक प्राप्ति हो जो भी हमारे सास्त्रों में इसमें वे सास्त्रों का समय या जो भी हमारे पंचांगे रुप्सार समय है तो यह सब्सक्राइब हर हालत में अपने कालिये को पूर्ण कर लें और संपूर्ण मा भगवति आसी वाद को करने